uttar pradesh में बम्पर जीत के बाद दिल्ली दौरे पर मौजूद योगी आदित्यनाथ ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की है। सूत्रों के मुताबिक 20 से 21 मार्च को योगी आदित्यनाथ uttar pradesh के अगले सीएम के रूप में शपथ ले सकते हैं। वहीं योगी के नए मंत्रिमंडल में करीब सत्तावन मंत्री शपथ ले सकते हैं। इसमें 22-24 कैबिनेट मंत्री होने की संभावना जताई जा रही है, तो वहीं सात से नौ मंत्री स्वतंत्र प्रभार हो सकते हैं। योगी आदित्यनाथ ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को शपथ ग्रहण समारोह के लिए न्यौता दिया है। बता दें कि यूपी में हुई बड़ी जीत के बाद पीएम मोदी और योगी आदित्यनाथ की ये पहली मुलाकात है। वहीं करीब पौने दो घंटे तक पीएम मोदी और योगी आदित्यनाथ के बीच मीटिंग चली। उम्मीद जताई जा रही है कि इसमें uttar pradesh के नए मंत्रिमंडल को लेकर भी चर्चा हुई है। मीटिंग के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट करते हुए लिखा कि आज योगी आदित्यनाथ जी से भेंट हुई है, उन्हें uttar pradesh चुनाव में मिला ऐतिहासिक जीत की बधाई दें और बीते पांच वर्षों में उन्होंने जन आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए अधिक परिश्रम किया है। मुझे पूर्ण विश्वास है कि आने वाले वर्षों में वे राज्य को विकास की ओर अधिक ऊंचाइयों पर ले जाएंगे। पांच राज्यों के विधानसभा चुनावों में भी करारी हार का सिलसिला कायम रखने पर मंथन करने बैठी कांग्रेस कार्य समिति नतीजे पर ही पहुंची है। पार्टी अध्यक्ष सोनिया गांधी ने अपने परिवार को पार्टी से अलग करने की पेशकश का इमोशनल कार्ड खेला तो कार्य समिति के उन नेताओं के दांव भी फीके पड़ गए जो कांग्रेस मैनेजमेंट को समय समय पर कटघरे में खड़ा करते रहते हैं। वहीं समिति में शामिल कई नेताओं ने तो राहुल गांधी को फिर से कांग्रेस अध्यक्ष की जिम्मेदारी सौंपने की मांग जोर शोर से उठा दी। इससे पहले सोनिया ने कहा कि अगर कार्य समिति को लगता है कि उनके परिवार के हटने से कांग्रेस मजबूत हो सकती है तो वो अपने बेटे राहुल गांधी और बेटी प्रियंका गांधी के साथ कांग्रेस छोड़ने को तैयार है। जानकारी के मुताबिक सोनिया के इतना कहते ही बैठक में शामिल नेता सन्न रह गए और सबसे पहले गुलाम नबी आजाद ने ना ना के अंदाज में प्रस्ताव खारिज कर दिया। आजाद समेत कार्य समिति के सभी सदस्यों ने सोनिया से अध्यक्ष पद की जिम्मेदारी निभाते रहने का आग्रह किया। ध्यान रहे कि गुलाम नबी आजाद उस ग्रुप 23 के अग्रिम नेताओं में से हैं जिन्हें अगस्त 2020 में सोनिया गांधी को ही चिट्ठी लिखकर कांग्रेस मैनेजमेंट में बदलाव की मांग की थी। उसके बाद से ये ग्रुप गांधी परिवार के समर्थक समूह के निशाने पर रहता है। दिग्विजय सिंह जैसे दिग्गज कांग्रेसी ग्रुप 23 नेताओं को काफी भला बुरा कह चुके हैं। इस ग्रुप पर बीजेपी का सहयोगी होने तक का आरोप मढ़ा जा चुका है। बहरहाल सीडब्ल्यूसी की मीटिंग से पहले राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और कर्नाटक कांग्रेस अध्यक्ष डीके शिवकुमार जैसे नेताओं के साथ साथ कांग्रेस दफ्तर के बाहर जुटे पार्टी कार्यकर्ताओं के हुजूम ने राहुल गांधी को फिर से अध्यक्ष पद देने की मांग की है। हालांकि मीटिंग में तय हुआ कि संसद का बजट सत्र खत्म होने के बाद चिंतन शिविर का आयोजन किया जाएगा, जिसका प्रस्ताव गहलोत ने ही दिया है। वहीं शिविर से पहले एक बार फिर से सीडब्ल्यूसी बैठक की जाएगी। इसके बाद सितंबर महीने में कांग्रेस अध्यक्ष पद का चुनाव होगा।